Hello students, welcome to my YouTube channel aim on target. Friends, जैसा कि आपको मैंने बताया था कि ऑब्जेक्टिव जो क्लास चल रहा है उसके साथ साथ अब हम लोग सब्जेक्टिव के क्लास को भी करेंगे, जिसमें मैं रोज लगभग 8 से 10 क्वेश्चन आप लोगों को याद करने के लिए दूंगा, ठीक। और इसका खबर मैंने आपको ऑलरेडी बताया था कि टेलीग्राम ग्रुप में मैं भेज दूंगा। जो लड़के पहली बार चैनल पे आए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़ जाएंगे, ओके। और विशेष करके मैं आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूं कि इस वीडियो में जो बात हम बता रहे हैं उसको पहले ध्यान से सुनिएगा और उन सभी चीज़ों को फॉलो करने का प्रयास कीजिएगा ताकि आपका रिजल्ट बेहतर से बेहतर हो पाए। देखिए, रसायन विज्ञान का आज हम लोग सब्जेक्टिव क्वेश्चंस करेंगे, जिसमें पहला पार्ट है चैप्टर वाइज हम करवाएंगे। पहला चैप्टर रासायनिक अभिक्रिया एवं समीकरण, केमिकल इक्वेशन एंड रिएक्शन। इस चैप्टर का हम लोग सब्जेक्टिव क्वेश्चंस करना कैसे है, क्या करना है, किन किन बातों का ध्यान रखना है और ये क्लास कैसे चलेगा। सब्जेक्टिव का सब्जेक्टिव चलेगा तो क्या ऑब्जेक्टिव कब आएगा, तो उन सभी चीज़ों के बारे में पहले हम डिस्कस कर लेंगे, उसके बाद क्वेश्चंस के तरफ हम आपको लेकर चलेंगे। लेकिन ध्यान रहे, एक एक चीज़ को ध्यान से समझ लीजिएगा, क्योंकि बहुत लड़के बताने के बाद भी पूछते रहते हैं कि सर ये कैसे करना है, ये कब आएगा, वो कहाँ आएगा, ठीक है। तो देखिए, थिंग्स टू बी रिमेम्बर्ड मतलब आपको किन किन बातों का ध्यान रखना है, तो कि both Hindi and English medium student can follow. मतलब ये जो वीडियो आएगा सब्जेक्टिव का वो हिंदी मीडियम के लिए है, साथ साथ इंग्लिश वालों के लिए भी। अब कैसे, क्योंकि साइंस ऑलरेडी आपको बताते ही हैं कि हम दोनों लैंग्वेज में क्वेश्चंस को भी बताते हैं, आंसर्स को भी बताते हैं। अब आप करना क्या है आपको कि हिंदी में यहाँ पे मैं कंटेंट दे रहा हूँ, आप लोगों के पास जो इंग्लिश कंटेंट होगा उसमें उस क्वेश्चंस को नोट कर लेंगे इंपॉर्टेंट करके, और इसका एक अलग से आपको नोट्स बनाना है। Make a notes on copy which can help to revise when the exam is near. मतलब एक 20 से 25 रुपए का कॉपी आपको खरीदना है, ज़्यादा मोटा नहीं, जिसमें केवल विज्ञान रहेगा। विज्ञान में 3 सब्जेक्ट आते हैं, आपको पता ही है, फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी, ठीक। जिसमें आज हम लोग केमिस्ट्री कर रहे हैं तो उसका भी चैप्टर 1। तो इन सभी क्वेश्चंस को उस पर नोट करना है अलग से। जो लड़के नोट्स नहीं बनाए हैं, जिनके पास कोई साधन नहीं है पढ़ने का, उनके लिए तो ये रामबाण चीज है। और जो ऑब्जेक्टिव का क्लास चलता है, ध्यान से पहले सुन लीजिए, वो जैसे चल रहा है वैसे चलते रहेगा। बस ध्यान से आप लोग थोड़ा सा सब्र करेंगे, क्योंकि ऑलरेडी मैं बताता हूं आपको कि हम भी एक स्टूडेंट हैं, उसमें से समय निकाल के आप लोगों के लिए हम पढ़ाते हैं।
तो थोड़ा सा आप लोग धैर्य रखिए, हर एक चीज टाइम टू टाइम एक सिस्टम से बैलेंस तरीके से पूरा करवाने का जिम्मेवारी मेरा है और करवाएंगे। You can also follow your notes. अगर जिनके पास कोई नोट्स है, जहां भी वो पढ़ाई करते हैं, स्कूल में, कोचिंग में, ट्यूशन में, वो उस नोट्स के सहायता से भी पढ़ाई कर सकते हैं। जो यहाँ पे हम क्वेश्चन मेंशन करेंगे, गेस करेंगे, बताएंगे, उसको अपने कॉपी में आप इंपॉर्टेंट करके याद कर लेंगे। उसके बाद अगला जो पॉइंट है कि revision is the key of success. बार बार उसको याद करना है। जैसे ऑब्जेक्टिव हम बोलते हैं कि अच्छे से आपको तैयार करते चलना है, उसी तरह इस क्वेश्चंस को भी याद करते चलना है। और सब्जेक्टिव का जो वीडियो है वो एक दिन बीच करके आएगा, एक दिन बीच करके यानी अल्टरनेट डे पे आज आया तो कल बीच लगेगा ताकि आपको याद करने का भी समय मिल जाए, फिर परसों आएगा, फिर एक दिन बीच होगा, फिर उसके बाद आएगा, ताकि आप आसानी से आठ दस क्वेश्चंस को याद कर लें। और ईमानदारी से हम बता रहे हैं, जो लड़का इस सीरीज को, सब्जेक्टिव वाले सीरीज को फॉलो कर लिया ईमानदारी से अच्छे से, ठीक, वो एकदम निश्चिंत हो जाए, परीक्षा में उसको एक परसेंट भी डर नहीं लगेगा। उसके बाद ऑब्जेक्टिव तो हम करवा ही रहे हैं, सब्जेक्टिव भी करवा रहे हैं, मॉडल सेट भी लाएंगे। सब्जेक्टिव, अब यहाँ पे एक लड़के के मन में ये बात होता है कि सर क्या ये जो हम कर रहे हैं वही आएगा या नहीं आएगा। तो देखो, हम अभी या पहले या क्लास नाइन में जब भी बताए थे तो सबसे पहले ये बात बताए थे कि सबसे पहले इसको कर लो, इसके अलावा जो भी चीज़ याद करने का मन करे उसको याद कर लेना, लेकिन सबसे पहले जो हम करवा रहे हैं उसको कर लो, उसके बाद तुम स्वतंत्र हो, जो मन सो याद करो या ना करो। ओके, देखिए पहला जो चैप्टर है उसमें सबसे पहले हम लोगों को क्या करना है, जो भी परिभाषा दिया हुआ है, परिभाषा जैसे विस्थापन अभिक्रिया क्या है, द्विविस्थापन अभिक्रिया क्या है, संयोजन अभिक्रिया क्या है, वियोजन अभिक्रिया क्या है, यानी decomposition reaction, composition, what is electrolysis, ये सभी जो जितनी भी परिभाषाएं हैं आपको याद कर लेना है। सीधा परिभाषा दो नंबर का पूछता है और उदाहरण के साथ, ठीक, उदाहरण हम करवाएंगे, हर एक चीज करवा रहे हैं यहाँ पे। जैसे देखिए पहला क्वेश्चन आज आपके स्क्रीन पर ये रहा, परिभाषा याद कर लेना, परिभाषा से सीधे क्वेश्चन रहता है। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे देखिए आंसर के साथ। अब यहाँ पे बहुत लड़के स्क्रीनशॉट लेने के चक्कर में पड़ जाएंगे, अरे भाई लेना, इसमें वीडियो के साथ साथ पहले सुनना है आपको, क्योंकि इसमें हम ऑब्जेक्टिव भी करवा देंगे कुछ चीज़ों का। कैसे तो देखिएगा, आपको पता चलेगा। देखिए, श्वसन को ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया क्यों कहते हैं, वर्णन कीजिए। ठीक, अब यहाँ पे आपको ऑब्जेक्टिव मिल गया कि श्वसन किस प्रकार की अभिक्रिया है, तो ऊष्माक्षेपी है यानी एक्सोथर्मिक रिएक्शन। रेस्पिरेशन जो है वो एक्सोथर्मिक रिएक्शन है। कैसे, तो अब आपको बताना है कि उस श्वसन को ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया कहते हैं क्योंकि इसके अंतर्गत भोजन छोटे छोटे टुकड़ों में टूटता है, जिसके फलस्वरूप ऊर्जा उत्पन्न होती है। और ये ऊर्जा किस रूप में होती है, तो ये ग्लूकोज के रूप में होती है, जो हमारे शरीर को कार्य करने की शक्ति प्रदान करती है। ठीक, श्वसन क्रिया के समीकरण के रूप में व्यक्त करना है। अब देखो, ये तो परिभाषा लिखे एक नंबर का, ठीक, परिभाषा लिख दिए एक नंबर का छोटा सा, लेकिन वर्णन कीजिए दे दिया है और दो नंबर में क्वेश्चन है, तो जब तक आप समीकरण नहीं लिखेंगे तब तक आपको पूरा नंबर नहीं मिलेगा। फिर से बता रहे हैं, परिभाषा के साथ साथ उसका उदाहरण या समीकरण केमिस्ट्री में यानी रसायन में लिखना बहुत जरूरी है। समीकरण देखिए यहाँ पे है, ग्लूकोज प्लस O2 यानी ऑक्सीजन अभिक्रिया करके CO2 plus six H two O साथ ही ऊर्जा उत्पन्न करता है। ये समीकरण आपको ध्यान में रखना है। एक बार हम इसको मिटा दे रहे हैं ताकि आप आसानी से इसका स्क्रीनशॉट लेने का हम आपको भरपूर समय देंगे, लेकिन ध्यान रहिए जो भी बात बता रहे हैं यहाँ पे सुनते रहिएगा। जैसे यहाँ पे देखिए, पहले स्क्रीनशॉट ले लीजिए इसका। चलिए देखिए यहाँ पे ग्लूकोज का एक सूत्र दे दिया है, कार्बन डाइऑक्साइड का है, जल का है, ठीक। तो याद रखिएगा ये सब इसी में आपको याद कर लेना है। अगला क्वेश्चन है कि जब लोहे की कील को कॉपर सल्फेट के विलयन में डुबोया जाता है तो विलयन का रंग क्यों बदल जाता है? ये क्वेश्चन 2018 में ऑलरेडी आ चुका है। तो इसका सही जवाब है, उत्तर है कि लोहा कॉपर की अपेक्षा अधिक क्रियाशील तत्व है, ठीक, इसलिए यह कॉपर सल्फेट के विलयन को कॉपर से विस्थापित कर देता है। अब यहाँ पे अभिक्रिया का समीकरण निम्नलिखित है, तो भाई इसके समीकरण को भी देखते हैं। एफ ई एस, एस का मतलब ये सॉलिड रूप में है, C U S O four aqueous solution है, विलयन है, अभिक्रिया करके आपको ये बना। अब अभिक्रिया के फलस्वरूप विस्थापित कॉपर लोहे की कील पर जम जाता है और तथा आयरन सल्फेट का विलयन प्राप्त होता है, जिसका रंग कॉपर सल्फेट के विलयन से हल्का होता है। अब जाके ये पूरा क्वेश्चन का आंसर सही हुआ, जिसमें आपको आराम से दो नंबर से एक नंबर भी कम नहीं मिलेगा। ठीक, ठीक है। देखिए आइए यहाँ पे स्क्रीनशॉट लीजिए।
शुरू में ही ले लिया कीजिए आप लोग स्क्रीनशॉट, ठीक है। उसके बाद जब हम समझा रहे हैं तो उसको ध्यान से सुनते रहिए। चलिए स्क्रीनशॉट लीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा प्रयास कीजिए शेयर करने का, ताकि हमको भी मजा आए पढ़ाने में। चलिए इसको, इसको स्क्रीनशॉट लीजिए। आगे बढ़ते हैं। तेल एवं वसायुक्त खाद्य पदार्थ को नाइट्रोजन से प्रभावित क्यों किया जाता है? मतलब जो भी, जैसे चिप्स लीजिए, चिप्स, चिप्स के पैकेट में कौन सा गैस होता है? तो नाइट्रोजन होता है। तो वही क्वेश्चन ये 2009 में भी आया था, 2012 में भी आया था। ये क्वेश्चन हरदम आता है। इसके आंसर को देखते हैं। तेल एवं वसा युक्त खाद्य पदार्थ को नाइट्रोजन से प्रभावित किया जाता है क्योंकि ऐसा करने से खाद्य पदार्थ वायु में उपस्थित ऑक्सीजन से अभिक्रिया करने में ऑक्सीकृत नहीं होते हैं, मतलब जल्दी अभिक्रिया नहीं करता है। इस प्रकार खाद्य पदार्थ को हम लंबे समय तक सुरक्षित रख पाते हैं या रखा जाता है। तुरंत लीजिए स्क्रीनशॉट, स्क्रीनशॉट लेते चलिएगा, हम अब बार बार बोलेंगे नहीं। ओके डन, आगे बढ़ते हैं। संक्षारण अभिक्रिया क्या है? प्रिजर्वेटिव्स, ठीक, इंग्लिश में संक्षारण अभिक्रिया क्या है या संक्षारण क्या है, ये क्या है? तो ये एक परिभाषा है और हरदम पूछता है। देखिए संक्षारण जब कोई धातु अपने आसपास अम्ल, आर्द्रता आदि के संपर्क में आती है तब इस संक्षारित होती है और इस क्रिया को यानी पूरे प्रक्रिया को संक्षारण प्रक्रिया कहते हैं। चांदी के ऊपर काली परत एवं तांबे के ऊपर हरी परत चढ़ना संक्षारण के दो प्रमुख उदाहरण है। अब यहाँ पे देखना है कि ये जो लाइन हम लास्ट वाला बताएं इसमें दो ऑब्जेक्टिव निकल गया। चांदी के ऊपर कौन सा परत तो काला परत, तांबे के ऊपर कौन सा परत तो हरा परत। ऑब्जेक्टिव आएगा कि संक्षारण अभिक्रिया में चांदी पे जब अभिक्रिया होता है तो कौन सा परत जमता है, तो हम बताए थे चांदी पे कौन सा काला, तांबे पे हरा। ठीक, दो ऑब्जेक्टिव यहां से भी निकल गया। आइए अगला क्वेश्चन को देखते हैं। विकृत गंधिका यानी रेंसिडिटी इंग्लिश में बोलते हैं। आप लोग जहां से भी लिखे हैं उसको इंपॉर्टेंट करते चलिएगा यहाँ के माध्यम से। जब वसा और तेल तथा उसमें बनाए गए खाद्य पदार्थ वायु के ऑक्सीजन में, ठीक है ये वायु है, वायु के ऑक्सीजन से क्रिया करके ऑक्सीकृत हो जाता है तब उनमें एक विशेष गंध आता है। ठीक है, जैसे कोई सामान है गर्मी के दिन में उसमें एक विशेष प्रकार का गंध आने लगता है तथा उनका स्वाद भी खराब हो जाता है, एक अलग टाइप का आप खाएंगे तो गजीब लगता है एकदम। इस प्रक्रिया को ही विकृत गंधिका कहते हैं यानी रेंसिडिटी कहते हैं। अचार व मुरब्बे की खुली वायु में रखने पर खराब हो जाना विकृत गंधिका का प्रमुख उदाहरण है। जैसे अचार है, उसको शीशे के बोआम में हम लोग रखते हैं, रखते हैं, धूप दिखाते हैं, लेकिन जैसे ही उसमें हवा ववा कुछ लग जाएगा तो देखना एक सफ़ेद कलर का ऐसे ऐसे सब होने लगता है। हम लोग की तरफ भूखड़ी लग जाना, भूखड़ी तो खराब होने लगता है। क्यों? क्योंकि ऑक्सीजन के संपर्क में वो आता है, और जैसे ही ऑक्सीजन के संपर्क में आया तो उस, उसके साथ कौन सी अभिक्रिया होगी, तो यही विकृत गंधिका होगी। ओके, क्लियर है? आगे बढ़ते हैं। ज़्यादा क्वेश्चन नहीं दिए हैं इसमें, आठ सात सात आठ क्वेश्चन ही होगा। आइए, संयोजन और वियोजन अभिक्रिया में क्या अंतर है? अंतर वाले क्वेश्चन आपको हरदम परीक्षा में देखने को मिलते हैं, तो आपको दो अंतर ही याद करने हैं। अगर मन हो तो तीन करना, लेकिन तीन से ज़्यादा नहीं। संयोजन, कॉम्बिनेशन एंड डिकॉम्पोजिशन। संयोजन अभिक्रिया यानी कॉम्बिनेशन रिएक्शन, वियोजन अभिक्रिया मतलब डिकम्पोजिशन रिएक्शन। इन अभिक्रिया में दो या दो से अधिक पदार्थ परस्पर संयोग करके एक पदार्थ बनाते हैं। ये उसका उल्टा हो जाएगा कि इस अभिक्रिया में यौगिक वियोजित होकर दो या दो से अधिक सरल पदार्थ बनाते हैं। दूसरा है पॉइंट कि ये अभिक्रिया एक या अनेक तत्वों के पारस्परिक संयोजन से विभिन्न ऊर्जा की उपस्थिति में पूर्ण होती है। तो इसका होगा कि ये अभिक्रिया प्रायः ऊष्मा, प्रकाश, विद्युत या उत्प्रेरक के कारण ही संभव हो पाती है, परंतु ये संयोजन अभिक्रिया के विपरीत होती है। उदाहरण यहाँ पे आपको दो लिया दिया गया है, लेकिन एक ही उदाहरण ही आपको याद करना है। तुरंत स्क्रीनशॉट लेते चलिएगा और नोट कर लीजिएगा कॉपी में। आइए अगला क्वेश्चन, ऊष्मीय वियोजन और आयनिक वियोजन में क्या अंतर है? Thermal decomposition and ionic decomposition. पहला है कि ऊष्मीय वियोजन ऊष्मा के द्वारा होता है, भाई सही बात है, ऊष्मा के वियोजन में ऊष्मा रहेगा तभी तो होगा। और आयनिक वियोजन विलय विलायक में विलयन बनाने पर होता है। दूसरा पॉइंट है कि ऊष्मीय वियोजन में उत्पाद उदासीन अणु होते हैं, जबकि आयनिक वियोजन में यौगिक का अणु आवेशित कणों या आयनों में वियोजित हो जाता है। तीसरा पॉइंट, अब देखो तीन कम से याद कर लेना ज्यादा से ज्यादा, कि अगर एक भूल भी गए तो दूसर का कवर कर देगा, लेकिन परिभाषा के साथ साथ उदाहरण को भी भाई हम बार बार बोल रहे हैं, ठीक। आइए तीसरा पॉइंट को देख भी हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। ऊष्मीय वियोजन के उत्पाद आसानी से पृथक किए जा सकते हैं, जबकि आयनिक वियोजन में बने उत्पाद पृथक नहीं किए जा सकते हैं। अगर एक तरह का याद कर लोगे तो दूसरा उसका अपोजिट होता है। उदाहरण आपके सामने स्क्रीन पर है। तो फ्रेंड्स आज इतना ही था, मात्र आठ क्वेश्चन।
आठ क्वेश्चन को हम आपको एक दिन का समय देंगे, दूसरे दिन आपको ये वीडियो आएगा। तो क्लास कैसा लगा, क्या कमी है, क्या चाहिए और आपको जो भी आपका सुझाव हो कमेंट में बताइए। साथ ही आपको मैं बता दूं कि नया जो भी लड़का है और क्लास नाइन से क्लास ट्वेल्व तक की पढ़ाई जो कर रहा है, ठीक, वो हमारे चैनल पे आके फ्री में तैयारी कर सकता है। साथ ही टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिएगा। फिर से बता रहे हैं, हर एक सूचना वहीं पे आपको दी जाती है। और ये जो आपका सीरीज चल रहा है ये आराम से चलते रहेगा, ठीक है, एकदम चलते रहेगा, एक दिन बीच कर करके। और ऑब्जेक्टिव वाला जो है वो भी चलते रहेगा। साथ ही बहुत जल्द ऑब्जेक्टिव कंप्लीट करवाने के बाद जल्दी जल्दी अब क्लासेस आएंगी, ठीक है। तो तैयार रहिएगा अपने पढ़ाई को एक सिस्टम तरीके से। देखो जो तराजू होता है, देखते हो इधर और इधर दोनों बैलेंस तरीके से रखता है। अगर इधर वजन ज़्यादा होगा तो इधर वाला झुक जाएगा, अगर इधर ज़्यादा होगा तो इधर वाला झुक जाएगा। तो बैलेंस तरीके से तैयारी करना है। अब सब्जेक्टिव के साथ साथ सॉरी ऑब्जेक्टिव के साथ साथ सब्जेक्टिव भी चल रहा है, तो एकदम आराम से चीज़ों को करते चलेंगे। और बार बार बोल रहे हैं कि ऑब्जेक्टिव का रिवीजन करते चलना। ऑब्जेक्टिव अगर अच्छा चला गया तो तुम्हारा फर्स्ट डिवीजन के साथ साथ एक अच्छा परसेंटेज आने का चांस ज़्यादा हो जाता है। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, ओके, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। जय हिंद, जय भारत।